हेलो दोस्तों, आज है संडे और संडे का दिन होता है कुछ अलग। सबकी छुट्टी होती है, रेस्ट का दिन। वैसे हम लेडीज़ और जो होम मेकर्स हैं उनका तो संडे मंडे सब बराबर है, बल्कि संडे को और भी ज़्यादा काम होता है। चलो वो तो अलग बात है, काम तो चलता ही रहता है, लेकिन हम भी इस संडे को कुछ अलग करेंगे। मेरी ज़्यादातर gardening की वीडियोज़ ही आती हैं, लेकिन आज संडे है तो आज होगी gardening प्लस व्लॉग। और आज हम दिल्ली शहर में ही गाँव के मज़े भी लेंगे। वीडियो को पूरा देखना है और टाइम मैनेजमेंट की भी हम बात करेंगे। gardening का काम बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग काम है। मैं दो महीने से लगातार, और मैं ही क्या, हर गार्डनर के लिए अक्टूबर नवंबर में बहुत सारे काम होते हैं। बरसात के बाद गार्डन की क्लीनिंग, पॉट्स को कलर करना, मिट्टी को रिचार्ज करना, नए पौधे खरीदना, उन्हें लगाना, बीज लगाना, सीडलिंग्स को ट्रांसप्लांट करना और भी बहुत सारे काम। तो रोज़ थोड़े थोड़े काम करने होते हैं, क्योंकि हमें घर के और भी बहुत सारे काम हैं, जैसे कि तीन चार टाइम का खाना, नाश्ता, क्लीनिंग, कपड़े और भी बहुत कुछ, और सारे काम टाइम कंज्यूमिंग है। तो गार्डन और घर के सारे काम मैं किस तरह मैनेज करती हूँ, इस बारे में भी आज बात करूँगी। देखिए, काम बहुत है और टाइम तो सबके पास चौबीस घंटे का ही है, उसी में सब काम करने पड़ते हैं। सर्दियों में तो और भी जल्दी दिन ख़त्म हो जाता है। सर्दियों में gardening करने का टाइम मेरा होता है धूप निकलने के बाद, और गर्मियों में अर्ली मॉर्निंग या शाम को ज़्यादातर। दिन में तो हम काम कर ही नहीं पाते। तो देखिए, मेरे घर में मेरे इन लॉज, मेरे हस्बैंड, मैं, दो बच्चे और दो पेट्स। इन लॉज तो कुछ टाइम से गांव गए हुए हैं, तो अभी हम छः जने हैं। तो सारे काम ख़त्म करके आज मैंने एक्स्ट्रा टाइम में रखा है। मैंने अपने सारे डॉग्स के टॉवल, कंबल, उनके बिछाने के कपड़े, ये देखिए गिलहरी, ये वही शैतान गिलहरी है जो मेरी सब सीड्स, सीडलिंग्स वगैरह को सबको खा गई और गेंदे को तो टिकने ही नहीं देती है, शैतान कहीं की। हाँ, तो मैं कह रही थी कि उनके बिछाने के कपड़े, डस्टिंग वगैरह के कपड़े, इस तरह के जो भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टाइप के कपड़े हैं ना, वो सारे आज मुझे धोने हैं, तो इसमें मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये जो पुरानी सी वॉशिंग मशीन आप देख रहे हैं, ये बाईस साल पुरानी है, तो ये मैंने इसी काम के लिए रखी है, पोचे, डस्टिंग वगैरह के कपड़े या डॉग्स के कपड़े धोने के लिए। वीक में एक या दो बार मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो मैंने मशीन लगा दी है, साथ में होगा मेरा gardening का काम। तो देखिए, छत पर पानी तो गिरेगा ही वॉशिंग मशीन का, तो इससे पहले मैं अपने सब प्लांट्स को जो है एक एक करके चेक कर लूँगी, उनकी ड्राई लीव्स हटा दूँगी और साथ में मशीन भी चलती रहेगी, क्योंकि इसे छोड़कर मैं जा नहीं सकती। कपड़े जो है कभी ड्रायर में डालने हैं, कभी सुखाने हैं, और साथ में चलता रहेगा मेरा दूसरा काम। तो अब मैं प्लांट्स में वाटरिंग भी करूँगी, साथ में इनको नहला भी दूँगी, क्योंकि बाद में छत की सफाई तो होनी ही है। तो मेरा सारा काम साथ में साथ में चलता रहेगा।
तो इसी बीच में आपको दिखा दूँ कि आज हमने गाँव की तरह चूल्हे पर सरसों का साग और बाजरे की रोटी बनाई थी दोपहर में। मैं वीडियो बनाना भूल गई थी, बस लास्ट में ही बना पाई। ये लास्ट की रोटी मैंने अपने डॉग्स के लिए बनाई है, उन्हें भी बहुत पसंद है चूल्हे की रोटी, तो उनकी भी ट्रीट हो जाएगी आज। वैसे तो मिट्टी का चूल्हा अच्छा होता है, पर ये लोहे वाला है, काम चला हुआ है, क्योंकि कभी-कभी ही यूज़ में होता है, वो भी सर्दियों में। चूल्हे पर बनी रोटी बहुत टेस्टी लगती है। अच्छा, मैं आपको अपने दोनों डॉग्स भी दिखा देती हूँ। एक तो आपने कई वीडियोस में देखा है, दूसरा आज देख ले। रॉटवाइलर और लेब्रा दो डॉग्स हैं। ब्लैक वाला एडोल्फ, जिसको हम एडू कहते हैं, और लेब्रा जो स्टिफलर है उसे हम स्टिफू कहते हैं। तो ये हैं दो प्यारे प्यारे शैतान। तो देखिए, ये भी दोपहर की क्लिप है। रोटी मैंने परोस दी है, यानी खाना मैंने परोस दिया है स्टील की थाली में। फील आनी चाहिए ना गाँव की। तो मैंने रखी है बाजरे की रोटी और उस पर रखा है मक्खन, हरा साग और छाछ हो गई, और साथ में ले सकते हैं मिर्च या गुड़ भी, जिसको भी पसंद है। तो ये हो गया हमारा चूल्हे पर बना हुआ देसी खाना। और चाहें तो ये मक्खन आप सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं। तो ये घर का निकला हुआ फ्रेश मक्खन है, मैं रोज़ ही निकालती हूँ। जैसे गाँव में निकालते हैं ना, रोज़ दही जमा के और रोज़ लस्सी बनाते हैं और रोज़ मक्खन निकालते हैं। तो ये हो गया हमारा आज का लंच। तो देखिए, खाना खाने के बाद और उसके भी काफ़ी टाइम बाद मैंने साढ़े चार पर मशीन लगाई थी और ये जो है राख जो है अब ठंडी हो गई है, लेकिन जब ये गर्म थी तो इसमें मैंने डाल दिए थे ये शकरकंद यानी स्वीट पटैटो। ये नहीं होते तो मैं आलू भून लेती। वैसे ये दोनों मैं सर्दियों में लेके रखती हूँ। भुने हुए शकरकंद और आलू बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। गाँव में ऐसे ही भूनते हैं। भुने आलू के पराठे भी, उनका भी बहुत ही अलग स्वाद आता है। और सबसे बढ़िया काम ये जो फिर लकड़ी लकड़ी की राख बचेगी ना, ये आएगी मेरे प्लांट्स में डालने के काम। तो अभी ये हल्की सी जो है ना आँच और है, थोड़ी सी और भून लेती हूँ इसको, और फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कैसी भुनी है और खाने में बड़ी ही स्वादिष्ट है। तो देखिए हो गए ना, रोटी भी बन गई, उसके बाद शकरकंद भी भुन गए और ये लकड़ी की राख भी मेरे प्लांट्स में डालने के काम आ जाएगी। तो कपड़े धुल रहे हैं, प्लांट्स का भी काम हो गया, उनमें मैंने वाटरिंग कर दी है और साथ में यहाँ भी क्लीनिंग चलती रहेगी। ये देखिए अब वैसे ये काफ़ी ठंडी हो गई है, तो मैं आपको दिखाऊंगी, इनको मैं इन प्लांट्स में डाल दूँगी।
तो सेकेंड राउंड में मेरा कपड़ों का पूरा होने वाला है और मैं इनको अब सुखाने के लिए डाल देती हूँ। तो देखिए कितने सारे काम मेरे साथ साथ चल ही रहे हैं। तो इसी तरह से मैं अपनी gardening करती हूँ, बाकी काम करते करते तो काफ़ी कम टाइम में ही हम अपने कई काम कर सकते हैं, नहीं तो gardening का काम करते करते बाकी काम तो रह ही जाएँगे। तो चलिए अब ये थोड़े से हो गए हैं तो मैं इनको एक आपको तोड़ के दिखाती हूँ और ये कैसा लग रहा है ना, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो देखिए अब ये यहाँ पे मैं रख के इसको पहले तो मैं साफ़ कर लेती हूँ, थोड़ा सा राख वाख लग जाती है और इन राख से और इनसे हो जाते हैं हाथ, बिल्कुल हाथों की बैंड बज जाती है। तो ये सब काम करने के बाद भी फिर मैं लूँगी एक बढ़िया सा गर्म पानी में अपने हाथों का करूँगी मैनिक्योर। वैसे भी gardening के काम में मिट्टी के में ना बहुत हाथ रफ़ हो जाते हैं, तो मुझे ग्लव्स पहनने की तो आदत है नहीं, और वैसे भी मिट्टी का काम तो हो जाता है लेकिन ये राख वाख का काम। तो ये स्वीट पोटैटो भून गई हैं और बहुत ही बढ़िया लग रही हैं, खाने में भी बड़ी ही स्वादिष्ट हैं। तो ये भी मेरा काम हो गया है। तो अब थोड़े से ही प्लांट्स और बचे हैं तो उनमें मैं वाटरिंग कर दूँगी और उनको बढ़िया सा नहला दूँगी। तो इसी तरह से मेरे कई काम इकट्ठे चल रहे हैं। तो आज का अगर ये व्लॉग आपको अच्छा लगा है और इसी तरह के कुछ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें। तो फिर अब नहलाने के बाद देखिए सिर्फ पानी तो सब जगह गिर ही गया है। तो इसके बाद होगी मेरी फ़र्श की क्लीनिंग। तो क्लीनिंग करने के बाद मेरा सब काम निपट जाएगा। और ये मेरा टाइम मैनेजमेंट का आपको वीडियो कैसा लगा तो ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो फटाफट से मैं कर लेती हूँ फ़र्श की सफाई। और कपड़े मेरे धुल चुके हैं सारे और थोड़ा सा अंधेरा भी हो गया है। अंधेरा तो हो गया है लेकिन टाइम इतना नहीं हुआ है, सवा घंटे में काम कंप्लीट हो गया है। साढ़े चार मैंने मशीन लगाई और अब हो रहे हैं फाइव फोर्टी फाइव। तो देखिए ये सब यहाँ यहीं पे ये रहती है, यहीं पे ढक वक दी है, यहीं पे पड़ी रहती है। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and happy garden.